Assalamu alaikum everyone. How are you all? I hope every one of you is fine. I am here with another video lecture. My lecture number is 159 for Inter Part 1, जिसमें हम लोग यूनिट नंबर 6 केमिकल बॉन्डिंग के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और इस चैप्टर में हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज़ डिस्कस कर रहे हैं जो कि जो कि डिफ़ाइन करती हैं कि एलिमेंट्स जो हैं एक दूसरे के साथ जब बाउंड बनते हैं, एक दूसरे के साथ जब केमिकली बॉन्ड बनाते हैं, एक दूसरे के साथ जब अटैच होते हैं, कोई नया मॉलिक्यूल बनाते हैं, तो how does that occur. जब कार्बन ऑक्सीजन के साथ मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड बनाएगा या कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है या हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ मिलकर वाटर बनाता है, तो how does that occur, क्या प्रोसेस है, क्या रीज़न है कि एलिमेंट्स जो हैं एक दूसरे के साथ कंबाइन करते हैं, एक दूसरे के साथ बॉन्ड बनाते हैं। तो उसके लिए हम लोग जो है मुख्तलिफ़ प्रॉपर्टीज़ देख रहे हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने देखा आयोनाइजेशन एनर्जी के बारे में, यानी कि वो एलिमेंट्स, बहुत सारे डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, उनकी अपनी अपनी डिफरेंट नेचर है। कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि जिनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बहुत लूजली हेल्ड हैं, उनके ऊपर कोई न्यूक्लियस का ख़ास चार्ज नहीं है, ख़ास फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। तो इस तरह के इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करना आउटर मोस्ट शेल में से बहुत इजी टास्क होता है। बहुत थोड़ी सारी एनर्जी देंगे हम इलेक्ट्रॉन को और वो इजीली अपनी शेल को तोड़ के बाहर आ सकते हैं, अपनी शेल से बाहर आ जाएंगे। इसी तरह बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जैसे नॉन मेटल्स हैं, जिनके लिए जो आउटर मोस्ट शेल हैं वो बहुत स्ट्रांगली बॉन्ड होते हैं न्यूक्लियस के साथ, उनके दरमियान में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत स्ट्रांग होती है। तो उस तरह के एलिमेंट्स के अंदर से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालना वो एक डिफ़िकल्ट टास्क है, उसमें ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है उस इलेक्ट्रॉन को कि वो अपने इर्द गिर्द मौजूद फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन को, बैरियर्स को ब्रेक करके उस एटम के अंदर से बाहर निकल सके। वो आयनाइजेशन एनर्जी का जो टॉपिक है वो एक्सप्लेन करता है कि कोई ऐसे मुख्तलिफ एलिमेंट्स में जो है ये मुख्तलिफ प्रॉपर्टी शो की जाती है। Today we are going to discuss about a new topic that is Electron Affinity. Electron Affinity का मतलब क्या है कि किसी भी एटम के लिए इलेक्ट्रॉन जो है अपनी तरफ अट्रैक्ट करना। जैसे आयनाइजेशन एनर्जी में हम लोग एक न्यूट्रल एटम को कैटायन में कन्वर्ट करते हैं, उसके अंदर से एक इलेक्ट्रॉन को, एक या उससे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल के, उससे इलेक्ट्रॉन स्नैच करके बाहर निकाल के वो कैटायन में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, प्रोटॉन ज़्यादा हो जाएंगे, जिसकी वजह से उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। और इस सूरत हाल में हमें एनर्जी देनी पड़ती है एटम को ताकि वो एक इलेक्ट्रॉन को या एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ कर सके। Now this is Electron Affinity. जैसे बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके अंदर एक इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं या सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं और उनको एक या दो इलेक्ट्रॉन की मज़ीद ज़रूरत होती है ताकि अपने आउटर मोस्ट शेल को वो कम्प्लीटली फिल अप कर सकें, यानी कि ऑक्टेट रूल को कंप्लीट कर सकें। तो ऐसे एलिमेंट्स जिनके अंदर एक या दो इलेक्ट्रॉन की कमी होती है और उनको एक या दो इलेक्ट्रॉन की ही ज़रूरत होती है अपने आउटर मोस्ट शेल को फिल अप करने के लिए, उनके अंदर होता है इलेक्ट्रॉन की तरफ अट्रैक्शन।
उनको जहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन नज़र आएगा वो कोशिश करेंगे उस इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लें, उस इलेक्ट्रॉन को हासिल कर लें ताकि वो अपने आप को स्टेबल कर सकें, अपने आप का जो ऑक्टेट रूल है उसको कंप्लीट कर सकें। तो इलेक्ट्रॉन जब एक एटम के अंदर एंटर होता है, जब उसके अंदर एब्जॉर्ब होता है, तो वो न्यूट्रल एटम जो है वो आगे एन आयन में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि नेगेटिवली चार्ज्ड आयन के अंदर वो कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पे एनर्जी सिस्टम को देखते हैं तो आयनाइजेशन एनर्जी के अंदर इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए एनर्जी देनी पड़ती थी सिस्टम को। एटम जो है अपने अंदर एनर्जी एब्जॉर्ब करता था तभी इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करता था। But in the case of Electron Affinity यहाँ पे एटम एनर्जी रिलीज़ करेगा ताकि वो किसी इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एक्सेप्ट कर सके। तो जो Electron Affinity है वो उस एनर्जी को एक्सप्लेन करती है कि किस हद तक कोई एटम एनर्जी को रिलीज़ करेगा in order to absorb the electron, in order to absorb the outer electron in itself. किसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब करने के लिए जो एटम्स एनर्जी को रिलीज़ करते हैं that is called as the Electron Affinity of that atom. तो जो Electron Affinity है of an atom, according to your book the definition is the it is the energy released जब एक इलेक्ट्रॉन ऐड होता है टू एन एम्प्टी और partially filled orbital of an isolated gaseous atom in its valence energy level to form an anion having a unit negative charge. यानी कि यहाँ पे कुछ सूरतें हैं। एक तो ये है कि आपका जो एटम होना चाहिए it should be isolated. Isolated मतलब सेपरेट हो, उसके इर्द गिर्द नेबरिंग एटम्स उसके करीब ना हो। आइसोलेटेड है, किस तरह से हम लोग आइसोलेटेड कर सकते हैं? By converting the matter into the gaseous form. आप कोई भी एलिमेंट ले लें, अगर आप उसको सॉलिड फॉर्म में लेंगे, सॉलिड फॉर्म में तमाम इर्द गिर्द से एटम्स इधर नेबरिंग एटम्स प्रेजेंट हैं, जो कि अगर ये इलेक्ट्रॉन है, अगर इस एटम को चाहिए तो ये नेबरिंग एटम्स भी उसकी तरफ अट्रैक्टिव फोर्सेस रखेंगे। तो हम इस सूरत हाल में इस एटम के बारे में पर्टिकुलरली हम इसको स्टडी नहीं कर सकते हैं। Same is the case for the liquid state. यहाँ पे एटम्स एक दूसरे से थोड़ा सा सेपरेट होते हैं, लेकिन जब एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रॉन आएगा तो बाकी के एटम भी उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। तो एक पर्टिकुलर केस को यहाँ पे भी आप स्टडी नहीं कर सकेंगे, क्योंकि उस वक़्त उस इलेक्ट्रॉन पे ना सिर्फ उस स्पेसिफिक एटम बल्कि इर्द गिर्द मौजूद तमाम जो नेबरिंग एटम्स हैं उनकी भी फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन उस इलेक्ट्रॉन की तरफ होंगी। तो आप उस इलेक्ट्रॉन के ऊपर जब एनर्जी को स्टडी करेंगे तो आप पर्टिकुलर किसी एटम के बारे में नहीं स्टडी कर पाएंगे। So that is why in order to isolate our atom जिसके ऊपर हम स्टडी करने वाले हैं, हम उसको पहले गैशियस फॉर्म में ले जाते हैं। गैशियस फॉर्म में क्या है कि the atoms are far away from each other. अब ये एटम्स में इतना डिस्टेंस है, ये एक इमेजिनरी डिस्टेंस है। यहाँ से जब एक इलेक्ट्रॉन आएगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इस एटम की उस इलेक्ट्रॉन के ऊपर बहुत ज़्यादा होगी, और चूँकि ये एटम उस इलेक्ट्रॉन से इतना दूर है कि वो उसके ऊपर अफेक्ट नहीं करेगा। तो इस सूरत हाल में, गैशियस सूरत हाल में, गैशियस फॉर्म में हम एक आइसोलेटेड एटम को स्टडी कर रहे हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन के ऊपर जो भी अट्रैक्टिव फोर्सेस हैं वो एक एटम की, एक सिंगल एटम की हम स्टडी करेंगे, उसमें बाकी के नेबरिंग एटम्स पार्टिसिपेट नहीं कर रहे होंगे because they are very far away from each other. पहली चीज़ ये कंफर्म हो गई। दूसरी बात क्या है कि जो भी एटम जो कि इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ फिल, अ, अट्रैक्ट करेगा उसकी जो वैलेंसी है that should be empty या फिर it should be partially filled. अब ये एक सूरत हाल है, आउटर शेल की मैं बात कर रही हूँ, ये पार्शियली फिल्ड है, यानी कि यहाँ पे सिर्फ एक वैलेंसी की ज़रूरत है, वो इस एक वैलेंसी को अपने अंदर इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब करेंगे और इस तरह से एक या दो इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेंगे और इस तरह से वो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे एटम के अंदर एंटर हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन एंटर होने के लिए हमें शेल चाहिए, तो शेल दो कंडीशंस की हो सकती हैं, या तो वो पार्शियली फिल्ड है, पार्शियली यानी कि उसके अंदर पहले से ही इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, या फिर वो शेल नहीं क्रिएट कर लें और वो शेल होगी एम्प्टी, यानी कि अगर ये पहले ही शेल कंप्लीट है, एक और इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ रहा है सिस्टम के अंदर एब्जॉर्ब होना चाह रहा है, तो उस एटम इलेक्ट्रॉन को एकोमोडेट करने के लिए एटम अपने इर्द गिर्द एक और शेल को क्रिएट कर देगा, क्योंकि इस शेल में अब वैलेंसी फुल अप हो चुकी है, कोई भी मज़ीद वैकेंसी प्रेजेंट नहीं है कि वो उस आने वाले इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकें। That is why इस सूरत हाल में एटम को अपने इर्द गिर्द एक नई एम्प्टी शेल क्रिएट करनी पड़ेगी ताकि आने वाले इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर वो एब्जॉर्ब कर सके। तो इलेक्ट्रॉन के आने, ये होगी दूसरी कंडीशन पूरी। पहली हो गई आइसोलेटेड गैशियस फॉर्म में है, दूसरी ये है कि उसके लिए valence energy, um, according to valence energy level या तो वो पार्शियली फिल्ड ऑर्बिटल में जाएगा या एम्प्टी ऑर्बिटल में जाएगा। और उसके बाद तीसरी क्या है कि एन आयन बनता है, यानी नेगेटिवली चार्ज्ड आयन बनेगा। तो स्टार्टिंग जो एलिमेंट हो सकता है it might be anion already और it might be a neutral atom also. जैसे कि अगर हम लोग बात करते हैं ग्रुप नंबर सेवन से, ग्रुप नंबर सेवन में हमारे पास आ जाते हैं फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है। इन सब के अंदर जो आउटर मोस्ट शेल है उसके अंदर, जिस तरह से ये है आउटर मोस्ट शेल है, उसके अंदर सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इनको सिर्फ वन मोर इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है in order to fill this space, और एक इलेक्ट्रॉन आने की वजह से उनका ऑक्टेट रूल कंप्लीट हो जाएगा। तो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो गया, तो ये जो एलिमेंट्स हैं ये फिर क्या करेंगे, they will be, ये जो एटम है it will be converted into the, uh, negative ion, into the anion. तो इस सूरत हाल में यहाँ पे जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब होने के बजाय वो रिलीज़ होगी। वो एटम जो है जिसने एक इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना है वो एनर्जी को रिलीज़ करेगा। आयनाइजेशन एनर्जी में हमने देखा था कि कोई भी एटम जिसको इलेक्ट्रॉन को, जिसके अंदर से हमें इलेक्ट्रॉन को निकालना है, उसको कैटायन बनाने के लिए वहाँ पे हमें एनर्जी सिस्टम को देनी पड़ती है, प्रोवाइड करनी पड़ती है। While in the case of Electron Affinity हम लोग यहाँ से एनर्जी, अ, एटम जो है ख़ुद ब खुद रिलीज़ करेगा, हमें प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं होगी। So let us see chlorine के केस में कितनी आयनाइजेशन एनर्जी होती है।
तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्लोरीन को, जो कि ग्रुप नंबर सेवन से बिलोंग करता है। इसके अंदर इलेक्ट्रॉन Affinity बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि इसको सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इन सबको एक एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है अपनी आउटर मोस्ट शेल को कंप्लीट करने के लिए। तो ये हमने लिया है क्लोरीन जो कि गैशियस फॉर्म में है। ये अपने आसपास वाले इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर एब्जॉर्ब करेगा और क्लोराइड आयन जो कि एक एन आयन है उसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। ये एन आयन भी गैशियस फॉर्म में है। इस वक्त जो एनर्जी निकलती है उसको हम लोग डेल्टा एच से रिप्रेजेंट करते हैं। That energy is minus three hundred and forty nine kilo joule per mole. यहाँ पे अगर आप देखें तो आयनाइजेशन एनर्जी में हम लोग एनर्जी के साथ कोई भी नेगेटिव साइन नहीं अप्लाई कर रहे थे, वहाँ पे हमेशा पॉजिटिव ही होती है। वाई? Because ionization energy वो एनर्जी है जो कि हम सिस्टम को देते हैं, प्रोवाइड करते हैं, उसमें वो सिस्टम अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है। तो एब्जॉर्ब करने की वजह से उसके ऊपर जो आयनाइजेशन एनर्जी है वो पॉजिटिव साइन से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसका मतलब ये है कि यहाँ पे एटम ने उस एनर्जी को अपने अंदर एब्जॉर्ब किया था। While in the case of Electron Affinity, क्योंकि एटम ने अपने अंदर से एनर्जी को रिलीज़ किया है सिस्टम के अंदर, that is why because of being released ये जो एनर्जी है यहाँ पे नेगेटिव चार्ज से डिस्प्ले होती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि नेगेटिव जब आए एनर्जी के साथ तो वो एनर्जी सिस्टम ने रिलीज़ की है, और जब पॉजिटिव आएगा इसका मतलब है उस सिस्टम ने उस एनर्जी को अपने अंदर एब्जॉर्ब किया था। So this is yet another difference between the ionization energy and the Electron Affinity. तो सिंस यहाँ पे एनर्जी जो है रिलीज़ हो रही है, इसीलिए नेगेटिव साइन से हम इसे इंडिकेट करेंगे। तो Electron Affinity, it tells us about the attraction of nucleus of an atom for extra electron. यहाँ पे किस तरह से ये इलेक्ट्रॉन होगा कि क्लोरीन के अंदर जो सेंटर में यहाँ पे न्यूक्लियस है उसकी जो है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आएगी इस एक्सटीरियर इलेक्ट्रॉन की तरफ, वो उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव चार्जेस हैं और इसके ऊपर नेगेटिव हैं, तो पॉजिटिव नेगेटिव को, ना कि ये इर्द गिर्द मौजूद इलेक्ट्रॉन्स उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में तो फोर्सेस ऑफ रिपल्जन है। पर यहाँ पे क्लोरीन के केस में जहाँ पे ऐसे एलिमेंट्स जिनके अंदर Electron Affinity बहुत हाई होती है, वहाँ पे न्यूक्लियस की जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है towards the outer most, towards the exterior electron, वो बहुत ज़्यादा होती है as compare to force of repulsion of these electron towards these electron. क्योंकि आपको पता है कि पॉजिटिव जो सेम चार्जेस हैं they repel each other and negative charges they attract each other. तो यहाँ पे न्यूक्लियस की पावर ज़्यादा थी, तभी उसकी जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थी उसने ओवरकम कर लिया था इन फोर्सेज ऑफ रिपल्जन को, और उसने उस इलेक्ट्रॉन को अपने अंदर खींच लिया था। तो इलेक्ट्रॉन जब एक एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है तो ऑब्वियसली यहाँ पे जो पहले से मौजूद इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो उस आने वाले नए इलेक्ट्रॉन को अपने से रिपेल करेंगे, अपने से दूर करेंगे, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉन का और इसका चार्ज सेम है। तो same charges they repel each other. तो ये रिपेल कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहा है, हर इलेक्ट्रॉन रिपेल कर रहा है, पर यहाँ पे मौजूद जो न्यूक्लियस के अंदर पॉजिटिव चार्ज है वो उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, जिससे कि वो इलेक्ट्रॉन एंटर हो सके। अगर न्यूक्लियस की ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत हाई ना होती तो ये इलेक्ट्रॉन जो है वो इस सिस्टम के अंदर एंटर ना होता, क्योंकि उसको रिपल्जन का सामना करना पड़ रहा है, उसको बाकी के इलेक्ट्रॉन्स अपने अंदर एंटर ना होने देते, उसको निकाल देते। सो ये था मेरा आज का टॉपिक जिसमें मैंने आपको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में बताया and how it is different from the ionization energy. I hope आपको इस लेक्चर की समझ आई हो। अगर यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो you can discuss with me in the comments section. I am here to help you out and see you soon in my next video. Till then, अल्लाह हाफिज़।